नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके YouTube channel winners education point पर। चलिए चलते हैं आज के हमारे इंपॉर्टेंट टॉपिक पर, जो कि हमने मध्य प्रदेश का लोक सेवा आयोग का कैलेंडर वर्ष 2021 आ गया है, उससे संबंधित जो वीडियो बनाया है आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और आप हमारे चैनल से नए जुड़े हैं तो सर्वप्रथम आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक एवं शेयर कर दें। चलिए देखते हैं आज का हमारा जो कैलेंडर वर्ष 2021 है उससे संबंधित महत्वपूर्ण सूचना है कि दो हज़ार बीस, दो हज़ार उन्नीस की मुख्य परीक्षा कब होगी, 2020 का एग्जाम कब होगा, 2021 का एग्जाम कब होगा, या अन्य सभी कॉम्पिटिशन एग्जाम कब होंगे, यह आज के एकेडमिक कैलेंडर में हम देखेंगे। तो चलिए देखते हैं आज का यह प्रमुख सूचना। तो परीक्षा का नाम, विज्ञापन प्रकाशन, प्रारंभिक परीक्षा, प्रारंभिक परीक्षा परिणाम, मुख्य परीक्षा, मुख्य परीक्षा परिणाम, साक्षात्कार, अंतिम चयन परिणाम, सब कुछ आपको आज के हमारे इस वीडियो में देखने को मिलेगा। चलिए देखते हैं। राज्य सेवा मुख्य परीक्षा 2019 विज्ञापन प्रकाशन इसका चौदह तारीख चौदह नवंबर 2019 को हुआ था। प्रारंभिक परीक्षा इसकी 12 जनवरी 2020 को ही थी। प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम 21 दिसंबर 2020 को आया था। मुख्य परीक्षा इसकी 21 मार्च 2021 से 26 मार्च 2021 तक चली थी और मुख्य परीक्षा का जो परिणाम है इसका अगस्त 2021 में आएगा। तो जो लंबे समय से अभ्यर्थियों का इंतजार था कि मुख्य परीक्षा 2019 का परीक्षा परिणाम कब आएगा, तो जुलाई भर में और इंतजार करना पड़ेगा क्योंकि अगस्त में मुख्य परीक्षा परिणाम आएगा और साक्षात्कार जो है वह अक्टूबर 2021 में होगा। तो तैयार रहे, मुख्य परीक्षा का परिणाम दो हज़ार अगस्त 2021 में आएगा, अर्थात अगले महीने में, और साक्षात्कार अगस्त के बाद सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, सितंबर, अक्टूबर, सितंबर के बाद अक्टूबर में साक्षात्कार आयोजित किया जाएगा। तो जो राष्ट्रीय मुख्य परीक्षा 2019 है उसका जो साक्षात्कार है अक्टूबर में आयोजित किया जाएगा एवं अंतिम चयन जो परिणाम है इसका अक्टूबर में आ जाएगा। 2019 की परीक्षा पूरी क्लियर हो जाएगी, अंतिम चयन अक्टूबर 2021 तक क्लियर हो जाएगा। इसके बाद में जो राज्य वन सेवा परीक्षा 2019 है इसका भी प्रकाशन चौदह चौदह नवंबर 2019 को हुआ था। साथ ही साथ इसका जो प्रारंभिक परीक्षा थी 12 जनवरी 2020 को, प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम 21 दिसंबर 2020 को आया था। मुख्य परीक्षा 19 सितंबर 2021 को ही थी। मुख्य परीक्षा का परिणाम आएगा इसका अक्टूबर, इसकी जो मुख्य परीक्षा भी आयोजित होनी है वह 19 सितंबर 2021 को आयोजित की जाएगी और मुख्य परीक्षा का परिणाम इसका अक्टूबर 2021 में आ जाएगा और साक्षात्कार जो इसका है नवंबर 2021 में आयोजित किया जाएगा। ये अंतिम चयन का जो परिणाम है वह नवंबर 2021 तक आ जाएगा। चलिए देखते हैं आज जो प्रमुख राज्य सेवा प्रारंभिक परीक्षा 2020, जो राज्य सेवा परीक्षा 2020 है इसकी जो विज्ञप्ति आई थी अर्थात विज्ञापन जो प्रकाशन था 28 दिसंबर 2020 को आया था। इसकी जो प्रारंभिक परीक्षा है दो बार टलकर 11 जुलाई 20 जून के बाद 25 जुलाई 2021 को आयोजित की जाने वाली है और प्रारंभिक परीक्षा का जो इसका परिणाम है वह अगस्त 2021 में आ जाएगा।
अर्थात जो अभ्यर्थी हैं यदि 25 जुलाई को एग्जाम दे रहे हैं उनके लिए लंबे समय तक के लिए इंतजार नहीं करना पड़ेगा और अगस्त 2021 में इनकी प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम आ जाएगा। और मुख्य परीक्षा के बारे में भी आप जानकारी प्राप्त कर लें, अगस्त में रिजल्ट आएगा। सितंबर और अक्टूबर के बाद नवंबर 23 से 28 नवंबर 2021 को मुख्य परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। ये मुख्य परीक्षा का जो परिणाम है वह जनवरी 2022 तक आएगा और इसका साक्षात्कार मार्च 2022 में संपन्न होगा और अंतिम चयन का जो परिणाम है वह अप्रैल 2022 में आएगा। तो यदि आप 25 जुलाई को एग्जाम दे रहे हो तो अगस्त में आपकी प्रारंभिक परीक्षा का रिजल्ट आएगा और मुख्य परीक्षा का जो आपका परि-, मुख्य परीक्षा जो आपकी वह 23 से 28 नवंबर 2021 को आयोजित की जाएगी। ये मुख्य परीक्षा का जो परिणाम है वह जनवरी 2022 को आएगा और साक्षात्कार अर्थात इंटरव्यू आपका मार्च 2022 में आयोजित होगा। अप्रैल तक आप अपनी मनचाही पोस्ट को प्राप्त कर सकते हैं। इसके बाद जो राज्य सेवा वन परीक्षा है उसका भी अट्ठाईस तारीख अट्ठाईस दिसंबर 2020 को विज्ञप्ति आई थी। 25 जुलाई 2021 को एग्जाम है। अगस्त 2021 को रिजल्ट आएगा। अक्टूबर 2021 जो मुख्य परीक्षा है वह अक्टूबर 2021 में आयोजित की जाएगी। मुख्य परीक्षा का परिणाम भी अक्टूबर में आएगा एवं जो साक्षात्कार है वह दिसंबर 2021 में आयोजित किया जाएगा और दिसंबर 2021 तक इनका अंतिम चयन परिणाम भी हो जाएगा। तो यदि आप वन सेवा में है तो आप 2021 में ही अपनी पोस्ट को प्राप्त कर लेंगे। इसके बाद का जो कई अभ्यर्थी लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं, मध्य प्रदेश की राज्य सेवा परीक्षा 2021 जिसका सितंबर 2021 में विज्ञापन प्रकाशन किया जाएगा। नवंबर 2021 तक इसकी प्रारंभिक परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। प्रारंभिक परीक्षा का जो परिणाम है वह दिसंबर 2021 तक आएगा। मुख्य परीक्षा मार्च 2022 में आयोजित की जाएगी। मुख्य परीक्षा का परिणाम मई 2022 में आएगा। साक्षात्कार जो है वह आपको जुलाई 2022 में आयोजित किया जाएगा एवं अंतिम चयन का जो परिणाम है वह अगस्त 2022 तक आएगा। अर्थात 2021 की जो प्रक्रिया उसमें भी एक साल लगभग लग जाएगा। और राज्य सेवा वन परीक्षा जो होगी सितंबर 2021 में इसका विज्ञापन प्रकाशन होगा। नवंबर 2021 में प्रारंभिक परीक्षा की जाएगी आयोजित। दिसंबर 2021 तक इसका परिणाम आएगा। फरवरी 2022 में मुख्य परीक्षा, मार्च 2022 में मुख्य परीक्षा का परिणाम एवं साक्षात्कार मई में और जुलाई में आपका अंतिम चयन परिणाम आ जाएगा। तो इस प्रकार से जो एकेडमिक कैलेंडर है इसमें मुख्य बातें ये आई हैं कि राज्य सेवा मुख्य परीक्षा 2019 का जो मुख्य परीक्षा का परिणाम अगस्त में आएगा और साक्षात्कार अक्टूबर में आयोजित किया जाएगा। अक्टूबर में ही आपका चयन हो जाएगा। और जो राज्य सेवा प्रारंभिक परीक्षा 2020 है जो 25 जुलाई को आयोजित होनी है, इसका परीक्षा परिणाम अगस्त में आएगा। 23 से 28 नवंबर को मुख्य परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। जनवरी में मुख्य परीक्षा का परिणाम आएगा, साक्षात्कार मार्च में और अप्रैल में आपका चयन का परिणाम आ जाएगा। और राज्य सेवा प्रारंभिक परीक्षा जो 21 है उस कुछ सितंबर में विज्ञप्ति आएगी, नवंबर में आपका एग्जाम होगा, दिसंबर में परिणाम आएगा, मार्च में मुख्य परीक्षा होगी, मई में मुख्य परीक्षा का परिणाम आएगा, जुलाई में आपका इंटरव्यू होगा और अगस्त में आपका परिणाम आ जाएगा।
एवं जो अन्य भर्तियां हैं, अन्य भर्ती परीक्षाओं के अंतर्गत परीक्षाओं के नाम है दंत शल्य चिकित्सा परीक्षा 2019, विज्ञापन प्रकाशन इसका 28 नवंबर 2019 को किया गया था। 5 सितंबर 2021 को ऑनलाइन परीक्षा आयोजित की जाएगी। परीक्षा परिणाम आपका अक्टूबर 2021 को आ जाएगा और साक्षात्कार जो है नवंबर 2021 को आयोजित किया जाएगा। अंतिम चयन परिणाम दिसंबर 2021 में ही आपका हो जाएगा। इसके बाद जो राज्य अभियांत्रिकी सेवा परीक्षा 2020 है वह उनतीस तारीख उनतीस दिसंबर 2020 को इसका विज्ञापन प्रकाशन हुआ। तो एग्जाम जो है वह आपका 26 सितंबर 2021 को होगा। परीक्षा परिणाम आपका अक्टूबर 2021 को होगा और साक्षात्कार जो है वह दिसंबर 2021 में आपका आयोजित किया जाएगा। अंतिम चयन परिणाम जो है जनवरी 2022 में आपका आयोजित हो जाएगा। इसके बाद की जो अन्य भी है, मैं है चिकित्सा अधिकारी मेडिकल ऑफिसर 2021, तो चौदह छः दो हज़ार इक्कीस को इसका विज्ञापन प्रकाशन हुआ था और ऑनलाइन एवं परीक्षा परिणाम साक्षात्कार से और सितंबर 2021 में आपका साक्षात्कार होगा। अंतिम चयन परिणाम सितंबर 2021 में ही आपका हो जाएगा। इसके बाद में सहायक प्रबंधक लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण परीक्षा जुलाई 2021 में इसका विज्ञापन आया था, आना है अभी इसका विज्ञापन, और 24 अक्टूबर 2021 को आपका एग्जाम होगा। नवंबर ऑनलाइन परीक्षा और परीक्षा परिणाम नवंबर 2021 को आ जाएगा। जनवरी 2022 को आपका साक्षात्कार होगा एवं चयन परिणाम फरवरी 2022 तक आपका हो जाएगा। सहायक संचालक संवर्ग सामाजिक न्याय परीक्षा 8 फरवरी 2021 को इसकी विज्ञप्ति आई थी। 14 नवंबर 2021 को आपका एग्जाम होगा ऑनलाइन। दिसंबर 2021 में इसका परिणाम आएगा और फरवरी 2022 को आपका साक्षात्कार और मार्च 2022 में आपका अंतिम चयन परिणाम हो जाएगा। सहायक जिला लोक अभियोजन अधिकारी परीक्षा 2021, इसका सात तारीख सात जून 2021 को विज्ञप्ति आई थी। 5 दिसंबर 2021 को एग्जाम होगा। दिसंबर 2021 में ही परीक्षा परिणाम आ जाएगा। फरवरी में आपका इंटरव्यू होगा 2022 में और मार्च 2022 में आपकी नौकरी लग जाएगी। और पुलिस अधीक्षक जो है रेडियो में कंप्यूटर, जिसकी जून 2021 में विज्ञप्ति आई है, इसका जो एग्जाम है वह 19 दिसंबर 2021 को आयोजित किया जाना है और साक्षात्कार जो है वह इसका परीक्षा परिणाम जनवरी 2022 में आएगा एवं साक्षात्कार जो है जो मार्च 2022 में होगा, अप्रैल 2022 में आपकी नौकरी आ जाएगी। और राज्य अभियांत्रिकी सेवा परीक्षा 2021 सितंबर 2021 में भी इसकी विज्ञप्ति आना है। 26 दिसंबर को ऑनलाइन एग्जाम होगा, जनवरी में रिजल्ट आएगा, अप्रैल में साक्षात्कार होगा, मई में इसका परिणाम आएगा। प्रस्तावित कार्यक्रम में परिस्थितिवश परिवर्तन संभव है। विभागों से प्राप्त मांग मांग पत्र उपरांत अन्य परीक्षाएं भी शामिल की जा सकती हैं। तो परीक्षा नियंत्रक के आज के साइन भी हैं। तो आज का जो एकेडमिक कैलेंडर है हंड्रेड परसेंट रियल है, इसमें किसी प्रकार की कोई फेक बात नहीं है।
तो आप अपनी तैयारी में निरंतर जुट जाएं। जो 2019 के जिनका प्री मेंस क्लियर होने की उम्मीद है तो अपनी इंटरव्यू की तैयारी में बिल्कुल शत प्रतिशत लग जाएं। 2020 का जो प्रारंभिक परीक्षा है उसके लिए भी निरंतर तैयारी करें, उसकी मेंस नवंबर में आयोजित होगी, उसकी तैयारी के लिए भी आप जुट जाएं। एवं जो 2021 की प्रारंभिक परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं वह नवंबर में होने वाले एग्जाम के लिए निरंतर तैयारी करते रहें। और हमारा जो चैनल है winners education point, इसके नोट्स एवं वीडियो के माध्यम से आप निरंतर अपने घर बैठे तैयारी कर सकते हैं। मेंस के भी हमारे पास नोट्स हैं, उन्हें भी आप परचेस कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर Instamojo की लिंक या फिर जो हमारी कॉन्टैक्ट नंबर दिया रहता है सत्तर सड़सठ बानवे चौंतीस दस, इस पे कॉन्टैक्ट करके भी आप हमारे नोट्स प्राप्त कर सकते हैं। तो मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग की तरफ से ऑफिशियली नो नोटिस जारी किया गया है, जो एकेडमिक कैलेंडर है, कैलेंडर वर्ष 2021। इसके पहले जो एकेडमिक कैलेंडर 2021 जारी किया गया था, लेकिन कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर के कारण इसे परिवर्तन कर दिया गया था और अब यह नया कैलेंडर आया है, जिसमें व्यवस्थित हर चीज़ की दिनांक, मुख्य परीक्षा परिणाम, साक्षात्कार, अंतिम चयन परिणाम, सब कुछ आपको विस्तृत मिल जाएगा। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद हमारे इस वीडियो को देखने के लिए। हम आशा करते हैं आगे भी आप हमारे साथ यूं ही जुड़े रहेंगे। धन्यवाद दोस्तों।